आप सभी को जै माता दी, जै भुलेनाद, मैं महामनलेश्वर अजनी दिवा दास्ची महराज, आप सभी को प्यार भरी, जै माता दी, कार्तिक महतम में चल रहा है, और पवित्र चतुर मास का अंतिम महीना चल रहा है, कार्तिक मास चल रहा है, भगवान श्रीकृष्टि को अ चैनल के माध्यम से कथाक अश्रवन करा रही हूं कार्तिक महातम में सुना रही हूं कार्तिक महातम में सुनना और सुनाना दोनों ही सुभाग्य एवं परम सुभाग्य की बात है आशा करती हूं कि आपने चतुर्त अध्धाय को बड़ी ही प्रेम भाव से सुना होगा जो की चत्रमास के नियमों से जुड़ा हुआ है, कारे को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आपको पांचवा अध्याय सुनाने जा रही है, काम न करती हूँ, बड़े मन भाव के साथ आप इस अध्याय का श्रवन करेंगे और गुरु के मान को और सनातन धरम के मान को अपने मन और व करते हुए उनसे आदेश लेते हुए कथा को आगे बढ़ाते हैं, पांचवा अध्याय राजा प्रत्यू ने कहा, हे मुनी जी आपने कार्तिक मास में सनान का फल कहा, अब अन्य मासों में विधीवत सनान करने की विधी और नियम और उध्यापन की विधी भी हमें बतलाए ये तो बताया है कि कार्तिक मास का जो सनान है, उसकी बहुत विशेष्टा है, बहुत उसका महातम्मे है और ऐसा सनान करने से भगवान श्री हरी हम से प्रसन्व होते हैं देव रिशी नारद बोले कि हे राजन, आप भगवान विश्णु के अंश से उत्पन हुए हैं देव रिशी नारज जी बोल रहे हैं कि आप तो स्वेम भगवान विश्णु जी के अंश से उत्पन हुए हैं अताए आपको सब कुछ मालुम ही है फिर भी मैं आपको यतुचित विधान को बतलाता हूँ किरपया कर आप तिहान से सुनूए आश्विन मास में शुकल पक्ष की एकादशी कार्तिक के वरत करने चाहिए सुभा ब्रह्म महुरत में उठकर जल का पात्र लेकर गाउं से बाहर पुर्व या उत्तर दिशा के और जाना चाहिए उन दिन में अत्वा शाम को कान पर जनेव चड़ा कर पृत्वी पर घास बिछा कर सिर को कपड़े से ढख कर मूँ को बल पूर्वक भली भाती बंद करके थूक वैसांस को रोक कर की हमें मल मुत्र का त्याग करने के पश्चात मिट्टी वह जन से भली भाती अपने अंगो को धुना चाहिए उसके बाद तक पश्चात जो मनुष्य दातुन मुक्षुद्धी नहीं करता उसके सब जो मंत्र हैं वे निश्फल हो जाते हैं अता दात और जीव को अत्यांत पूर्वक बहुत साब्धानी के साथ हमें साफ करना चाहिए और निमिन लिखित मंत्र पढ़कर व्रक्ष से दातुन को तोड़ना चाहिए हे भरस्पती तुम हमें आयू कीर्थी तेज प्रचा पशू संपत्ती महा ज्यान बुद्धी विध्या हमको प्रदान करें यह मंत्र पढ़कर दूद वाले व्रक्ष से 12 उंगली की दातुन को चाहिए प्रते दिन अमा अवस्या नौमी छटी रविवार को चंद्र तथा सूरे ग्रहन में दातुन करना अच्छा माना गया है कटीले पेडों को यानि जिसमें काटे बोई हुए होते हैं एवं कपास पीपल बर्गद इन सब पेडों की दातुन करनी बहुत शुब मानी गई है तत्पश्यात भली भाती स्नान करके फूल माला चंदन और पान इत्यादी पुजा की सामगरे लेकर प्रसन्नमन वा भक्ती पूर्वक भगवान शंकर के मंदिर में जाना चाहिए वहां सभी देवी देवताओं का अर्ध है आचमनिये आदी वस्तों से अलग-अलग पुजन करना चाहिए प्रार्थना एवं प्रणाम करना चाहिए फिर भगतों के स्वर से स्वर को मिलाकर श्री हरी का किरतन करना चाहिए जो इसने कहते हैं कि आप सब चीजों से निवरत होकर भगवान भुले नाच जी के मंदिर में जाकर सामोहिक रूप से बैठकर कार्थिक मास में भगवान श्री हरी का भजन हमें करना चाहिए मंदिर में जो भी गायक भगवान श्री हरी का कीर्टन करने आए हो जो भी कोई ये भजन कर रहा हो उसे माला, चंदन, तांबुल आदी से उनका पूजन हमी करना चाहिए क्योंकि देव स्थानों में भगवत कीर्टन करने वाले भी साक्षात भगवान विष्णु की ही मूर्ती हो जाते हैं ये लोग सत्यूग में विष्णु जी को अपनी तपस्या, योग और दान के द्वारा भगवान को प्रसन करते हैं कहने का मतलब है कि जो आपको इस युग में कथा सुनाता है, भगवान का भजन सुनाता है, भगवान का नाम जाप सुनाता है, उसने पुर्व जनम में अपनी तप तपस्या, अपनी भक्ती, अपने दान पुन से भगवान विष्णु हरी को प्रसन किया है और इस युग में इस काल में इस जनम में उसे जो है सब ही लोगों कव पूजना चाहिए क्योंकि उसने भगवान विश्णु को प्रसन्न करने के बाद ही वह जो स्थान है उसे प्राप्त किया है कल युग में भगवान श्री हरी का भजन करना उनका गुडगान करने से भगवान श्री हरी हम से प्रसन्न होते हैं और उसमें लिखा है कि कल युग में भगवद गुडवान ही भगवान श्री हरी को प्रसन्न करने का प्रधान साधन माना गया है नारज जी ने राजा प्रत्यु से कहा, हे राजन मैंने एक बार भगवान से पूछा, हे प्रभु आप अधिकतर कहां रहते हैं? नारज जी ने राजा उसको बताया है, यह सुनकर भगवान ने कहा, हे नारज मैं जादातर बैकुंठ तथा योगियों के हिर्दे में रहता क्योंकि भगवान शुरी हरी का जो निवास थाने उसे बैकुंठ धाम कहते हैं, लिसकिन बैकुंठ धाम के साथ साग भगवान जो है योगियों के खृदे में भी वास करते हैं, अपितु जहां मेरा भक्त, मेरा कीर्टन करते हैं, वहाँ पर मैं अवश्य ही आता हूँ जो मनुष्य चन्दन माला आदी से मेरे भक्तों का पूजन करते हैं, उससे मेरी ऐसी पृती होती है, जैसे कि मेरे पूजन से भी मुझे नहीं मिल सकती है इसलिए मैं कई बार ये बात करती हूँ, कि जो कोई सच्चा भक्त है, आप उसका कभी भी निरादर मत कीजिए, क्योंकि ये सत्ते हैं कि भगवान अपनी पूजा से भी उतना प्रसन्न नहीं होते, जितना अपने दासों के मान को रखने पर भगवान श्री हरी आप से प्र अपनी पूजा से भी उतना अनंद नहीं आता है, जितना कि अगर कोई मेरे भक्त का पूजन करता है, श्रीष, धतूरा, गिर्जा, चमेली, केसर और कंदार तथा कठहल के फूलों वा अक्षतों से भगवान विश्णुजी की पूजा हमें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कटहल, कंद, गिरिश, जूही, मालती और केवडे के पुश्प से भगवान शंकर की पूजा भी हमें नहीं करनी चाहिए, लक्षमी जी के इच्चुक पुर्शों को तुलसी पत्र से सूर्य नरायन की पूजा भी नहीं करनी चाहिए, जिस देवताओं की पूजा म जो फूल निधिश्ट है, उनको हमें उनकी पूजा में नहीं करना चाहिए, यानि शास्त्रयुक्त में लिखा गया है, कि जो बहुत सारे फूल, पुश्प, जो भी औशदी हैं, हर औशदी सभी भगवानों पर नहीं चड़ाई जाती है, इसलिए हमें उसी प्रकार के इसचात भगवान से छमा प्रार्थना करें, हे सुरेश्वर, आप सभी अपने हाथ को जोड़ें, और ये छमा प्रार्थना करें, के हे सुरेश्वर, हे देव, मेरे पास ना तो कोई मंत्र है, ना क्रिया, मैं भक्ती से ही आप से जुड़ा हुआ हूँ, और जो कुछ भी पूजा मैंने आपकी की है, उसे पूराक आप ही कर सकते हैं। ऐसी प्रार्थना करने के बाद दंडवत प्रणाम व दोच्छमा प्रार्थना करके भगवद कीर्टन करना चाहिए। दन्वत प्रणाम पुर्शों को करना चाहिए और इस्त्रियों को घुटने टेक कर भगवान के सनमुख उनका माथा टेकना चाहिए। श्री हरी की कथा सुननी चाहिए और प्रसाद ग्रहन अवश्य करना चाहिए। इस प्रकार बताई गई विधी के अनुसार जो मनुश्यकार्तिक वरत का अनुस्ठान करते हैं वे संसार के सभी सुखों को भोगते हुए अंत में मुक्ति को पा जाते हैं। इसी करके भगवान श्री हरी जी को भगवान भूले नाजी के मंदिर में बैठकर जो प्रभू भूले नाजी के सन्मुक होके हरी नारायन का कीरतन करते हैं। भगवान हरी जो है वे उनसे बहुत ही प्रसन्न हो जाते हैं और भूले नात भी ऐसे भक्तों से प्रसन्न हो जाते हैं और इसी करके जो है कार्तिक मास चतुर मास का अंतिम मास बताया गया है जो भी आपको इसमें आ रहा है जो भी कार्तिक वृत का पुर्ण नहरूप से लाब आपको प्राप्त हो जाता है। इसलिए संतों के दर्शन मात्र से ही हमारे कस्ट खतम होने लगते हैं। जै भुले नाथ। ये पांचवा जो अध्याई है ये स्माप्त हो गया है और छटे अध्याई के लिए हम पुणा आप से मिलनेंगे। आप सभी को प्यार भरी जै मता दी।